तो ये अपडेट हम लगतार आपको दे रहे हैं लेकिन बात अमरनाथ यात्रा की भी करेंगे चूंकि अमरनाथ यात्रा पर भी नजर आतंकियों की है सीधर रूख कर लेते हैं मेरे साथ मेरे सहयोगी अमन भी जुड़े हुए आप अमन ओवर टे यह बिल्कुल शिरीन क्योंकि ये कहा जा रहा कि राशे राजमार्ग 44 जो है जो नेशनल हाईवे 44 है उसको टागिट कर सकते हैं ये बड़ी खबर जो है वो आई थी कि सेना की तरव से जानकारी दी गई थी कि आमरनाथ यातरा को आतंकी अपना निशाना बना सकते हैं जैसा कि अभी आपने बताया कि आतंकियों में जबर्डस बॉखलाहट है आपरेशन आल आउट और 137 के करीब आतंकवादियों को जो खात्मा किया गया इस साल अगर जुलाई की बात करें अब तक जिसका विजएकर खालेद उसे ने किया था और अभी साथ आतंकवादी मार गिराए गए हैं अभी चार कल कुल गाम में तीन आतंकवादी अभी जो शोपियन की जनकारी हमको मिल रही है उसके इसाब से चार आतंकवादियों को मार गिराए गया है तो कुल मिलाकर साथ आतंकवादियों को अभी मार गिराए गया है ये रेपोर्ट देख्याँ अमरनात यात्रा पर आतंकी खत्रा बाबा बर्फानी के भक्तों के खिलाफ आतंकी साविष्ट कश्मीर में आतंक का कोड वन थ्री जीरो जब शिव का त्रिनेत्र खुलता है तो विद्भन्स होता है ठीक वैसे ही कश्मीर में सेना के त्रिनेत्र से आतंक का अंथ हो रहा है सेना के ओपरेशन ओल आउट और एक्शन से आतंकीयों में भगदड़ भी है और बौखलाहट भी आतंकी शिव भगतों का बाल भी बांका नहीं कर पाएंगे 21 जुलाई से शुरू हो रही अमरना त्यात्रा आतंकियों के निशाने पर है जिसके बाद सेना और सुरक्षबल अलर्ट पर है पेशनल हाईवेच चावालीस के पास आतंकी अमरना त्यात्रा को निशाना बना सकते हैं इस बार कोरोना की वज़े से यात्रा 21 जुलाई से 3 अगस्त तक होगी इस समय दक्षिन कश्मीर में करीब 100 आतंकी सक्रिये हैं 30 पाकिस्तानी आतंकी हमले की फिराक में है दक्षिन कश्मीर में सेना ने आतंकियों के खिलाफ बड़ा अभ्यान चलाया हुआ है 2019 में भी आतंकीयों ने अमरनाथ यात्रा पर हमले के साधिश की थी इस साल अमरनाथ यात्रा पाबंदियों के साथ ही होगी करोना काल की वज़े से रोजाना 500 तीर्थ यात्रियों को ही भगवान शिव की पवित्र गुफा में दर्शन की इजादत होगी 55 साल से कम उम्र के लोग ही यात्रा कर सकेंगे यात्रा के दौरान कोरोना से जोड़ी सभी जरूरी गाइडलाइन्स का पालन सुनिश्चित किया जाएगा अमरनाथ यात्रा शुरू होने से चार दिन पहले दक्षन कश्मीर के कुलगाम में सेना ने तीन आतंकियों को मार गिराया अमरनाथ यातरा शुरू होने से ठीक पहले जैश का पाकिस्तानी आतंकी वालिद भी मारा गया जो IED एक्सपर्ट था करीब डेड़ साल से वो शिरिनगर में एक्टिव था और Most Wanted आतंकियों की लिस्ट में भी था जैसे कि फोजी भाई के मरने के बाद दो टर्रीश था जो कि IED एक्सपर्ट था खासके पाकिसनी उसमें अधनान है जिसको लंबू बोलते हैं दूसरा था वलिद भाई नौर्स कस्मीर में जो टॉप कमांडर है उसमें उसमान के मारे जाने के बाद अभी जो जिसको सज्जा बाबा बर्फानी के भक्त हर साल की तरह पूरे जोश और बोल बम के नारों के साथ अमरनात की पवित्र गुफा में शिवलिंग के दर्शन करेंगे आतंकियों के नापाक साधिश कामयाब नहीं होने दी जाएगी प्योरो रिपॉर्ट जी मीडिया तो ना तो वस्तारबाद और ना ही आतंकबाद बर्दाश्ट कुछ भी नहीं होगा तीन तस्वीर हम आपको दिखाते हैं रक्षा मंत्री राजनात सेंग का लदाख में थे हमने आपको दिखाया था उनके दौरे से जुड़ी हुई हर अपडेट आपने जी न्यूस पर देखी थी जहां सेना के जवानों ने कैसे पराक्रुम दिखाया रक्षा मंत्री राजनात सेंग आज पवित्र अमरनात की गुफा के दर्शन के लिए भी जाएंगे और रक्षा मंत्री राजनात सेंग आज एलोसी पर भी जाएंगे और वहां पर सुरक्षा हालातू का जाइजा लेंगे तीन बहुत ही एहम तस्वीर आज के तो ये शिरीम की तरह से बड़ी जानकाड़ी दी गई है अमनात यात्रा जो है बाबा बरफानी के दर्शन संभवता कर सकते हैं रक्षा मंतरी राजनात सिंग कल LAC, आज LOC, कल चीन को संदेष, आज पाकिस्तान को संदेष, कल अतिकरमन पर वार्निंग क्या कारेकरम रहेगा आप डिटेल में एक बर बतबा दीजिए दिखे अमन राजनाज सिंग का ये दो दिन का दोरा है जिसमें कल वो ले में थे जहां पर उन्होंने बिल्कुल चीन जो लेसी है उसके 43 किलिमेटर दूर बिल्कुल क्लोज जो लेसी के पास जिस तरीके से हमारे स्पेशल फोर्स है पराटूपर्स हैं उन्होंने अपना एक पर उन्होंने चीन को सीधा सीधा बिना नाम लिये संदेश दिया कि हम शांती चाहते हैं लेकिन हमारी सेनाय तयार है अगर किसी ने हमारे इलाके पर नज़र डाली और आज का दिन काफी कुरूशियल है क्योंकि आज वो अमरनाथ यात्रा पे जा रहे हैं और लाइन अप कंट्रोल पर भी जाने का उनका प्लान है लेकिन कल रात से ही पाकिस्तान ने कई इलाके में सीज फायर वायलेशन करना शुरू कर दिया है और जहर तोरप अगर आप खुफिया इंपुच देखें तो ये लगातारी बात कही जा रही ही कि एक तरफ हमारी फोर से वहां पर आतंकियों से मकाबला कर रही है पाकिस्तान स्पांसर्टरी का मका प्ला कर रही है और राजनाद सिंग का जाना कल भी और आज वीजिक कर रहे हैं वैली के अंदर जो हमारे फोर्सेज हैं उनको मार बुस्ट एप करेगा क्योंकि देश हमारा जो है इन जवान के साथ है और यही मैसेज लेकर के राजनाथ सिंग वहाँ पर गए हैं कि देश समझता है कि सालात में हमारे forces काम कर रहे हैं और जो दुश्मन है उसकी किसी भी साजिश को काम्याब नहीं होने दिया जाएगा और मनीश यह इसले भी महतुपूल हो जाता है चूंकि आज रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग अमरनाथ जा सकते हैं वहाँ जाकर बाबा बरफानी के दर्शन कर सकते हैं और थोड़ी दिर पहले हम दर्शकों को यह बता रहे थे कि इस बार अमरनाथ यात्रा पर इस बार भी क्योंकि हर बार आतंकियों की निगाहा उस यात्रा पर होती है जो बाबा के दर्शन करने के लिए भक्त पहुंचते हैं तो एक स्ट्रॉंग मेसेज मिलेगा और साथी साथ आतंकियों की हालंकि कमर तोर कर रख दी है सुरक्षा बलों ने यह बहुत महत्तुपून तस्वीर हम देखेंगे थोड़ी देर में राजनाथ सिंग्भी जो आतंकियों के अंदर एक तरीके से बॉखलाट है आएसाई परिशान है क्योंकि बड़े वटेक पिछले काफी दिनों से करनी पाये हैं उनकी कमर तोड़ दी गई है हमारी फोर्स लगातार हर रोज 3-4 आतंकियों को मार रहे हैं और कई ऐसे एरिया हैं जैसे हमने देखा कि डोड़ा और त्राल जो टेरर फिरी भी हो गया है लेकिन फिर भी जो टेरिस्ट है वो कोशिस करेंगे क्योंकि कोई भी एक छोटी भी घटा को अंजाम देंगे और खास तोर पर अमरनाथ यात्रा पर यात्रियों पर अगर इस तरीकी की साजिस रची जाएगी तो उसका बहुत इंपैक्ट होगा और इसी वज़ा से जो यात्रा है उसको सिक्योर करने के लिए वहाँ फोर्सिस को कहा गया है बाबा अमरनाथ के दर्शंग ले राजनाथ सिंग तो जाएंगे लेकिन इस बार एक रहत की भी बात है कि संख्या जो है यात्रियों की काफी कम होने वाली है क्योंकि यह कहा जा रहा है कि जो 21 तरीक से यात्रा शुरू होगे सिर्फ 500 यात्री हर रोज एलाउग किये जाएंगे और उनमें से जादा एड्रॉप होंगे यानि वो चौपर के पूरी देश भर में एक मैसेज आतंकी देने कामया हो जाएंगे और यही वजाए कि कोशिस हो रही है कि कि किसी भी लेबल की कोई भी इस तरीके से कारवाई आतंकी को अंजाम जाएत तर पर और बहुत स्ट्रॉंग मैसेज एक जाएगा जब राजना सिंग वहां पर पहु झाले नव झाले कि कि अलकार ले लोरी नव